जो लोग भारतिय मूल के हैं वो उनके बारे में जादा जानते होंगे। मैं उनके आतिहासिक पहलूँओं पे नहीं जाऊंगा। पर एक राजा हुआ करते थे। छत्रपतिर शिवाजी महराज को आप जानते हैं। शिवाजी जो एक महान राजा या एक समराट रहे हैं जिन्होंने आपको पता है एक तरह से बहुत जबरदस्त रूप से सम्मान प्राथ किया अपने प्रशासन के लिए, अपनी बहादुरी के लिए, अपने साहस के लिए और उन्होंने जिस रणिनीती के साथ उस दोर में युद्ध किये, उनका बहुत सम्मान किया जाता है खास कर कि महाराश्ट के लोगों द्वारा तो शिवाजी उनके प्रशासन के तरीके के कारण आज भी महत पूर्ण है उन्होंने बेहद, विकसित और प्रबुद्ध प्रशासन चलाया बड़े ही कम लोग उनके प्रशासन के बारे में जानते हैं आमतोर से लोग उन्हें सिर्फ उनकी युद्ध की रणनीतियों की वज़े से जानते हैं पर उनकी सबसे खास बात उनका प्रशासन रहा है अपने राज़ी के लिए उन्होंने बेहद उन्नत प्रशासन किया तो उनके एक गुरु रहे हैं जिनका नाम रामदास था एक दिन शिवाजी अपने महल की एक बालकनी में खड़े थे उन्होंने देखा कि उनके गुरु हाथ में भिक्षा का पात्र लिए घर घर जा रहे हैं भिक्षा मांग रहे हैं फिर उन्होंने सोचा ये मेरे गुरु सड़कों पर भिक्षा क्यों मांग रहे हैं मैं एक राजा हूँ मेरे गुरू सडकों पर भेक्षा नहीं मागने चाहिए उन्हें तो फिर उन्होंने बालाजी को बुलाया जो कि उनके साहयक थे उन्होंने चिठी लिखी और भेच दी जाहिए और इसे गुरू के चरणों में रख दीजेगा तो वो गए और इस चिठी को गुरू के चरणों में रख दिया तब उन्होंने इसे उठाया और पढ़ा और रामदास मस्कुराए और अगले दिन वो महल में आए और बोले इस चिठी में शिवाजी ने लिखा है कि मैं अपना पूरा राज्य आपके चरणों में रखता हूँ आप इस राज्य और मेरे साथ जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं तो रामदास बोले अब जब आपने अपना राजबाट त्याग दिया है और ये मुझे दे दिया है तो आप क्या करने की सोच रहे हैं तो शिवाजी बोले सद्गुरु जी जो आप बोलेंगे आप मेरे सद्गुरु हैं आप जो बोलेंगे वो मैं करूँगा और मैं सिर्फ आपके आसपास रहकर आपकी सिवा करना चाहता हूँ मैं बस यही करना चाहता हूँ फिर रामदास के पास एक और भिक्षा का पात्र था वो बोले ये लो और दोनों सड़कों पे भिक्षा मागने निकल गए समराट और गुरू दोनों लोगों ने जब गुरू उनके घर पे आते थे वो सोचते थे ये सिर्फ कोई भिक्षुक हैं और जो दे सकते थे वो दे देते थे अब समराट खुद आये हैं बड़े सम्मान के साथ वो जो कुछ भी दे सकते थे उन्होंने दिया ऐसा सिर्फ आजकल होता है कि जब कोई भिक्षुक घर आए तो लोग उन्हें पका हुआ खाना बचा हुआ खाना और हर तरह की चीज़ें देते हैं पर इस उन्सकृती में आतीत में ऐसा कभी नहीं किया गया था वो सिर्फ सामग्रियां अनाज देते थे चावल, डाल है न? ये कुछ ऐसा तो अपना खाना वो खुद जाकर पकाते थे और खाते थे तो जब उनकी भिक्षा मांगने का काम खत्म हुआ तो वो नदी के पास गए और गुरू ने एक साथारंड सा खाना त्यार किया उस दिन मिली भिक्षा की सामग्री से एक सरल सा खाना बनाया और फिर उनके खाना खानी के बाद जो कुछ भी बचा हुआ था शिवाजी ने जो अब राजा नहीं है खाया फिर वो दोनों एक पेड़ के नीचे बैठे और शिवाजी ने मुस्कराते हुए कहा आप जब आपने मुझे केवल 24 घंटों में ही एक भिक्षुक में बदल दिया है आप मेरे साथ और क्या करना चाहते हैं तो रामदास बोले इसको घेरव कहते हैं भगवा रंग के कपड़े का एक टुकड़ा उन्होंने ये भगवा कपड़ा उन्हें दे दिया ये उनके शरीर पे था इसे निकाला और शिवाजी को दे दिया और कहा इसे अपने द्ध़ज की तरह इस्तेमाल करना और वापस जाईए देश पर राज कीजिए और इतना याद रखिएगा कि ये राज आपका नहीं है अगर आपको पता है कि ये आपका नहीं है आप इसके मालिक नहीं है तब आप लोगों के लिए जो सबसे अच्छा कर सकते हैं करेंगे आपको इस तरह साशन करना है तो शिवाजी ने हमेशा भगवा कपड़े का या भगवा धज का अपने राज जी के प्रतीक की रूप में इस्तमाल किया और उन्होंने अपने राज जी पर हर संभव तरीके से प्रभवध रूप से शासन किया मैं आपको ये कहानी क्यों सुना रहा हूँ शिवाजी की महिमा इतनी बड़ी हुई वो इस देश के दिलों और दिमाग में बसते हैं क्योंकि वो क्रपा में जीए उन्होंने कई सारे युद्ध लड़े फर बिलकुल संतुलित रहते हुए कभी गुस्से में नहीं, कभी नफरत में नहीं, कभी कहीं भटके नहीं बस वो किया जो जरूरी था क्रपा सबसे बड़ी शक्ती है जो आपके पास हो सकती है एक बार जब क्रपा आपके जीवन में आ जाती है तो हर छोटी चीज मैं कृपा के लिए कैसे उपलब्द हूँ कृपा यानि ऐसा नहीं है कि ये कहीं एक दिशा से आ रही है जैसे गुरुत्वा कर्शन है कृपा है लेकिन बहुत बड़े आयाम में क्योंकि गुरुत्वा कर्शन एक खास दूरी तक ही काम करता है कृपा स्रिश्टी का आधार है लेकिन आप इसके लिए उपलब्द नहीं होंगे अगर आपके पास अपने व्यक्तित्र की मजबूत दिवारे हैं अगर आप निर्मूही हो जाएं तो धीरे धीरे दिवारें गायब हो जाएंगे और इससे क्रपा पैदा होगी आप में हर चीज क्रपा पैदा करने लगेगी